आज मैं बनाओंगी अचार गोश्ट और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें सबसे पहले एक देख्ची में 4 टेबिल स्पून ओईल डालेंगे दो दर्मियानी साइस की प्यास टालेंगे और इसको ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेंगे अब इसमें एक टेबिल स्पून देसा नद्रक का पेस्ट डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे तेन चोटी इलाइची आधा किलो गोश्ट डाल कर दो मिनट तक भून देंगे दो कप पानी डालेंगे अब इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि गोश्ट गल जाएंगे यहां पे मैंने आधा कप दही ली है अब इसमें 1.5 टी स्पून अचार गोश्ट मसाला डाल कर मिक्स कर लेंगे गोश्ट कर चुकाएंगे अब इसमें नमक डालेंगे हास में साय का एक टेबिली स्पून लाल मुर्चों का पाउडर डालेंगे दो हरी मिर्चे डालेंगे दही का जो मिक्स्चर बनाया था वो डालके अब इसको हम थोड़ा सा बून लेंगे यहां पर मैं एक कप पानी डाल रही हूँ और अगर आप शोल पर ज्यादा पसंद करते हैं तो अपने हिसाब से पानी डाल दें अब इसको पांच मिनट लो फ्लिम पे रगतेंगे ताकि तेलू पर आ जाए अचार गोश तयार हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप महंदी में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे दूसरा चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बाक्स में मिल कर दो दो निख और बोग्य और बोग्य है आए अ को